जी कैसे सभी बच्चा है होप सभी बच्च एक दमस्तोंगे आए जल्दी से हम लोग की हाइलाइट देखे जो आज की बजट था निर्मला सीतर अमन जी ने जो इंटरिम बजट प्रेजेंट करा उसमें क्या चेंज है सर ओल्ड रिजीम में कोई बजट में चेंज कोई लेकिन जो नियू रिजीम है 115 BAC उसके स्लाब में चेंज है बच्चे क्या चेंज है 023 लाक्स नेल होता था पहले भी होता था अब वह नेक्स जो स्लाब है वह 327 लाक्स मैं अमेंड़ बात कर रहा हूं आपके जार 023 लाक्स निल 327 लाक 5% देन 7-10 लाक्स 10% 10-12 लाक 15% 12-15 लाक्स 20% और 15 लाक्स से उपर तो आपका टैक्स लगेगा जी 30% तो एस लाबरेट में चेंज है बेनेफिट दिया गया है नियू रिजीम वाले को ओल्ड के लिए nothing दूसरा 115 BAC नियू रिजीम के लिए बेनेफिट स्टैंडर्ड डिदक्शन सैल रिगे अंदर 50,000 होती दि गर्मेंट कहीं न कहीं clear intention दे रही है old रिजीम से बाहर निकलिए और new रिजीम है यह पर मेरे असाब से यह कहीं न कहीं लोगों को सही नहीं लग रहा है क्यों अगर मैंने बहुत सारी LIC ले रखी है health insurance ले रखी है तो वो तो लंबे plan तक चलती है तो अब एकदम से मैं switch कैस करूँगा क्योंकि new रिजीम में तो कोई deductions ही नहीं मिलती तो यह उतना जादा welcome amendment मेरे हसाब से नहीं देन दूसरा जैसा कि आपने देखा कि stock market के अंदर बहुत ही तेजी होई है लोगों ने profits कमाया तो government भी बीच में आ गई है लाओ भी profit है तो हमें भी tax दो तो अगर short term capital gains हो है triple 1A के जो बच्चे CACACMA के student है वो तो समझ रहे होंगे triple 1A short term capital gain तीन assets होते थे उसे पहले 15% लगता था बच्चे वो 15% से बढ़ा कर कितना कर दिया गया है 20% और long term capital gain वही triple 1A वाले 3 assets 112A में long term capital gain में जाते थे तो long term capital gain shares and securities पहले 10% लगता था जो बढ़ाके 12.5% कर दि जो STT होता है security transaction tax वो 0.01% होता था उसको भी सरकार ने बढ़ा के 0.02% कर दिया है तो आपके capital gains पे पूरी नजर है और उस पे tax collect करा जाएगा यही एक कारण है जिस वाजा से आज stock market नीचे भी आई थी and most importantly 112A जो long term capital gain है उसमें 1,00,000 के exemption मिलती थी और अब आपको exemption बढ़ा क कित्ती दे दी गई है बचे 125,000 तो यह आपका major major highlights थी amendment की इसके लावा बहुत सारी और amendments आई है लेकिन I hope इतनी information आपके लिए बहुती helpful रही होगी thank you very much